हेलो दोस्तों, वेलकम टू ब्रेकआउट सिग्नल। दोस्तों आज हम देखने वाले आने वाले टाइम में कौन सा sector यहाँ पे ब्रेकआउट होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे शुरुआत करते हैं। यहाँ पे पहला sector जो कि मुझे यहाँ पे काफी कंफर्म लग रहा है कि यहाँ पे आगे जाके ये ब्रेकआउट देने वाला है। आज हमें कंफर्म होगा कि यहाँ से ये स्टॉक, अ, sector जो कि चलने वाले, अ, चलने वाले, चलने के चांसेस है यहाँ पे। तो sector कौन सा है? निफ्टी आईटी। दोस्तों काफी दिनों से ये बूम हो रहा है, एक, अ, लगभग एक हफ्ते से सभी स्टॉक ऊपर भाग रहे हैं। तो लेवल है यहाँ पे इसका, अगर 31,600 के ऊपर अगर ये निकलता है तो ये समझ जाइए कि आप यहाँ पे ब्रेकआउट हो गए। तो ये sector काफी बुलिश है। बाकी यहाँ पे ऑलरेडी मैंने कुछ sector आपको बताए थे जो कि यहाँ पे, अ, एनर्जी sector अभी एक, अ, फॉर्मेशन में बन रहा है कि एक ब्रेकआउट देने के लिए तैयार हो रहा है, मगर अभी तक दिया नहीं है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप अगर देखा जाए तो यहाँ पे निफ्टी प्राइवेट बैंक जो कि ऑलरेडी ऊपर गया हुआ है काफी दिनों से, निफ्टी, अ, इंफ्रा जो कि लास्ट टाइम ही हमने इस लेवल पे बताया था, अभी आप देख सकते हैं कि कितना लगभग सौ डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर गया है। इसके बाद, अ, निफ्टी ऑटो जो कि यहाँ पे ब्रेकआउट बताया था हमने चौदह नौ सौ पंद्रह पे, और अभी अभी छह सौ पॉइंट ऊपर है। तो यहाँ पे फ्रेश ब्रेकआउट अगर बोला जाए तो मुझे तो बस इसमें निफ्टी आईटी में दिख रहा है, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा निफ्टी फाइनेंस सर्विसेज में भी ब्रेकआउट आने के चांसेस बन सकते हैं, मगर फिर भी जो स्ट्रॉन्ग यहाँ पे बुलिशनेस मुझे निफ्टी आईटी में दिख रहा है। तो हम निफ्टी आईटी के स्टॉक देखते हैं। यहाँ पे आईटी sector में यहाँ पे अगर देखा जाए तो आप देख सकते हैं निफ्टी, इन्फोसिस, सॉरी इन्फोसिस जो कि इस लेवल पे बाइंग था, अभी कुछ बाई करने की जरूरत नहीं, यहाँ पे थोड़ा हो, वेट कर सकते हैं। जिसने बाई किया है वो ऊपर के टारगेट तक होल्ड, होल्ड कर, होल्ड कर सकता है। यहाँ पे नेक्स्ट एसएल टेक जो कि अभी ब्रेकआउट होने के चांसेस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम काफी अच्छा आया हुआ है, आप यहाँ पे बाइंग कर सकते हैं। नेक्स्ट टारगेट रहेगा 1290 का, आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। यहाँ पे लगभग आपका 1140 का स्टॉप लॉस के साथ आप सीएमपी पे बाई कर सकते हैं, काफी अच्छा स्टॉक है यहाँ पे। इसके बाद विप्रो, यहाँ पे देख सकते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है, आप इस स्टॉक को बाय कर सकते हैं सीएमपी पे कप एंड हैंडल पैटर्न, और स्टॉप लॉस लगाइए 405 या 400 का स्टॉप लॉस लगाइए, और यहाँ पे आगे जाके आपको टारगेट लगभग यहाँ पे 460 और 500 का टारगेट यहाँ पे मिलने के चांसेस है। इसके बाद टेक महिंद्रा जो कि ऑलरेडी मैंने काफी दिनों से आपको बोला है कि ये 1350 तक जाएगा, अभी भी आप बाय कर सकते हैं, 100 रुपए ऊपर चांसेस है। इसके बाद टीसीएस जो कि ब्रेकआउट होने के लिए तैयार है, मैं इसलिए इसको रिकमेंड नहीं करता बाइंग के लिए क्योंकि इसका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, ये जब ब्रेकआउट होगा तभी इसके ऊपर बाइंग बनेगी।
इसके बाद यहाँ पे टाटा इलेक्स है, आप देख सकते हैं नीचे के लेवल से यहाँ पे बाइंग हो गए। आज आप सीएमपी पे बाई कीजिए, स्टॉप लॉस लगाइए सेवेंटी थ्री थाउजेंड का, यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। फर्स्ट टारगेट आपको यहाँ पे सेवेंटी सेवन थाउजेंड मिलेगा और इसके बाद एटी टू थाउजेंड मिलेगा। स्मॉल कैप में अगर देखा जाए, मिड कैप और स्मॉल कैप, आप देख सकते हैं ये स्टॉक ने काफी अच्छा रन दिया है, ऑलरेडी ये रन हुआ है, इसका करेक्शन का वेट कर सकते हैं। कोफोज, जो कि कोफोज ऑलरेडी एक ब्रेकआउट हुआ है एक रेजिस्टेंस का, आप सीएमपी पे बाय कर सकते हैं, काफी ऊपर के चांसेस है यहाँ पे इस स्टॉक के, लगभग छह हजार तक जाने के चांसेस है। अभी ये स्टॉक पांच हजार पे ट्रेड कर रहा है। इसके बाद सेम यहाँ पे इंटेलेक्ट डिजाइन, जो कि काफी अच्छा एक स्टॉक राउंडिंग बॉटम भी बना रहा है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ब्रेक करके निकल चुका है। आप एक 600 के स्टॉप लॉस के साथ इस स्टॉक को भी बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट टारगेट 700 का रहेगा। इसके बाद मास्टेक, जो कि कल परसों ही ब्रेकआउट हुआ है, अभी थोड़ा करेक्शन कर रहा है, बाय करना है हमें, 2200 के ऊपर निकलता है तब, या थोड़ा नीचे आने के बाद बीस हजार, दो हजार के आसपास या दो हजार इक्कीस सौ के आसपास बीच में आने के बाद आप बाय कर सकते हैं। इसके बाद नेवजेन, यहाँ पे डबल बटन का ब्रेकआउट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से अगर ये 700 के ऊपर निकलता है तो बाय कीजिए, स्टॉप लॉस लगाइए 670 का, ऊपर के टारगेट आपको मिल जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ई क्लर्क्स, ऑलरेडी हमने इस लेवल पे बताया है, अभी आप देख सकते हैं एक भी बार इसका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ और टारगेट के पास पहुंच गए। अभी भी इसको बाइंग के करने के काफी अच्छे चांसेस है। यहाँ पे एक राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन हो रहा है, ये आगे जाके आपको लगभग यहाँ से छब्बीस सौ, चौबीस सौ और छब्बीस सौ का टारगेट देने के लिए तैयार है। केपीआईटी टेक, जो कि हमारा अच्छा स्टॉक है, जो मल्टी बैगर स्टॉक बोला जाता है, इसे भी आप बाय कर सकते हैं। एक पैटर्न चेंज किया, इसके बाद कल इसने रिटेस्ट किया, आज इसमें बाइंग आने के चांसेस बन सकते हैं। आज सीएमपी पे अगर बाय करते हो आप तो 1030 का स्टॉप लॉस आपको यूज करना है। ऊपर के टारगेट बहुत है, ये तो बस हमें आपको एक नॉर्मल नेक्स्ट टारगेट आपको बता दिया है। इसके बाद यहाँ पे एल टी I am आप देख सकते हैं, एक कल सेलिंग आ गई है, थोड़ा वेट करेंगे तो अच्छा रहेगा। अगर ये स्टॉक पाँच हज़ार एक सौ पचास के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे इसका बाइंग बन सकता है। इसके बाद रामको सिस्टम, जो कि कल इस परसों हमने इसको ब्रेकआउट स्टॉक के लिए दिया था, कल इसमें रिटेस्ट हुआ है। आज अगर यहाँ से कोई पॉजिटिव कैंडल बनती है तो आप बाय कर सकते हैं। स्मॉल स्टॉप लॉस लगाइए, 258 का स्टॉप लॉस लगाइए, वो ऊपर के टारगेट के लिए आप होल्ड कर सकते हैं। इसके बाद न्यूक्लियस, जो कि ऑलरेडी हमने यहाँ पे बताया है, ऊपर के टारगेट है। आप थोड़ा स्टॉप लॉस अभी अगर सीएमपी पे बाय करते हो तो यहाँ पे 1110 का स्टॉप लॉस लगाइए, ऊपर के टारगेट तक होल्ड कीजिए, 1500 का लास्ट टारगेट है, मिलने के चांसेस ज्यादा है। इसके बाद यहाँ पे हैप्पीएस्ट माइंड, जो कि कल किया, इनका एक न्यूज था कि उन्होंने यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे दिया हुआ है क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन प्लेसमेंट के लिए 500 करोड़ का उन्होंने फंड रेज करने की कोशिश की है। यहाँ पे बाइंग अभी कब बनेगी, तो बाइंग एक इस, इसी सपोर्ट लेवल के पास बनेगी या नीचे थोड़ा 905 के आसपास बनने के चांसेस है। तो दोस्तों ये थे आज के IT sector, जो कि जितने भी स्टॉक आपको मैंने बाय के लिए बोला है आप बाय कर सकते हैं आराम से और इसको बताए हुए टारगेट तक होल्ड कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और नीचे कमेंट में आ,